नमस्कार दोस्तों, आप crime tak देख रहे हैं। बात करते हैं नीट परीक्षा की। हम लगातार इस मुद्दे को उठा रहे हैं क्योंकि ये बहुत बड़ा मुद्दा है, 24 लाख छात्रों के भविष्य की बात है। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने जमकर फटकार लगाई और साफ-साफ कहा कि कोई री एग्जाम नहीं होने जा रहा है और काउंसलिंग पर भी जो रोक की मांग की जा रही थी उसको भी हटा दिया गया। उन्होंने कहा कि कोई काउंसलिंग बिल्कुल एज इट इज जारी रहेगी और परीक्षा रद्द नहीं होगी। हाँ, एनटीए से जवाब मांग लिया है। ये कहा है कि वो जवाब दें जो एक तरह से कंसर्न्स हैं छात्रों की और तमाम बातें, उसको एड्रेस करते हुए जवाब दाखिल करने के लिए कहा गया।
हाँ, इसमें ये कहा गया है कि ये जो अथॉरिटीज़ हैं वो पूरी पिक्चर साफ करें, क्योंकि उनकी पिक्चर जो वो अपनी दलील रखेंगे या वो अपनी जो रिपोर्ट रखेंगे, सुप्रीम कोर्ट अब उसको लेकर कितना मुतमईन होता है, कितना वो उससे कन्विंस होता है, उसके बाद पिक्चर जो है वो क्लियर होगी कि अब आगे इसमें क्या हो सकता है।
तो क्या रद्द हो सकती है उसके बाद अगर वो सेटिस्फाइड नहीं हुआ?
अगर, अगर, अगर सुप्रीम कोर्ट को लगता है कि इसमें कहीं कोई मेलाफाइड फंक्शंस हैं तो फिर सुप्रीम कोर्ट कोई बड़ा फैसला ले सकता है।
तो अभी इसको फिलहाल फौरी राह, फिर फौरी,
अभी फिर फौरी राहत, फौरी राहत ये नहीं कही जा सकती कि इसमें ब, ब, बच्चों को कोई फौरी राहत नहीं है, इसमें अथॉरिटीज़ को फौरी राहत है कि वो अपना जो प्रोसीजर उनका जो चल रहा है वो एज इट इज़ चलता रहेगा। यानी जो एडमिशन का जो आगे का प्रोसेस है रिजल्ट आने के बाद
लेकिन मान लीजिए बाद में कैंसिल हुआ था सर, तो फिर क्या सब वो रिकैंसिल, सब कैंसिल है?
वो सब कुछ फिर उसके हिसाब से क्या बोलते हैं, सुप्रीम कोर्ट अपना एक कोई, कोई विंडो ओपन करेगी जिसमें कहा जाएगा कि किस किस तरीके से बच्चों को राहत दी जाए और किस किस तरीके से री एग्ज़ाम या जो भी दूसरा व्यवस्था की जाएगी वो उसके हिसाब से सुप्रीम कोर्ट।
हम्म। लेकिन एनटीए का तो दोस्तों साफ-साफ ये कहना है कि कोई पेपर लीक नहीं हुआ, इस तरह की तमाम बातें फर्जी हैं। 67 बच्चों ने 720 अंक स्कोर किए, एक ही सेंटर से 6 बच्चे, इसलिए सवाल उठ रहे थे।
हाँ,
लेकिन एनटीए ने कहा कि जो पंद्रह सौ बच्चों का इशू है, यानी कि जो ग्रेस मार्क वाला इशू है, उसको कंसिडरेशन के लिए ऑब्वियसली कमेटी बनाई गई, वो चेक कर रही है।
ग्रेस मार्क वाला है। हाँ,
लेकिन आप कहें कि एग्जाम ही पूरा फर्जी था, लीक हो गया, धांधलेबाजी हो गई, ऐसा कुछ नहीं है। अब ऐसे में देखना होगा सुप्रीम कोर्ट का इस पर क्या रुख होगा।
सुप्रीम कोर्ट एनटीए के इस दलील से कन्विंस है कि पेपर लीक नहीं हुआ अभी तक के हिसाब से, जो अभी तक का अपडेट सामने आए हैं उसके हिसाब से कहा जा सकता है कि सुप्रीम कोर्ट एटलीस्ट अथॉरिटीज़ की इस बात से कन्विंस है।
अभी तक कह सकते हैं। लेकिन सर एक बात इंपॉर्टेंट बोली सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने एनटीए से कड़े शब्दों में कहा कि परिणामों पर धांधली के आरोपों के बाद परीक्षा की पवित्रता पर सवाल उठ रहे हैं और इस पर हमें जवाब चाहिए।
हाँ, एग्जैक्टली, वही, वही मैं बात कह रहा हूँ कि अब जब अथॉरिटीज़ से जो रिपोर्ट मांगी है वो उसमें अगर सुप्रीम कोर्ट कन्विंस नहीं होता है तो वो आगे कोई फैसला लेगा। मगर अभी तक का सुप्रीम कोर्ट अथॉरिटीज़ पर तो कोई सवाल नहीं उठा रहा, मगर हाँ वो कह रहा है जो क्वेश्चन रेज हुए हैं कि भाई पेपर लीक हुआ या बच्चों को गलत तरीके से मार्क्स दिए गए, उसको लेकर उनका क्या स्टैंड है, उसको लेकर उनकी क्या पिक्चर है, वो क्लियर करें। और इसीलिए आज सुप्रीम कोर्ट ने अथॉरिटीज़ को डांट लगाई है।
हम्म।
आपको हमने कल मुद्दे डिटेल में बताए थे कि क्या-क्या थे, एक बार शॉर्ट में बता दें। 67 ऐसे छात्र जिनके 720 अंक, 6 ऐसे छात्र जो एक ही परीक्षा केंद्र से, इसके अलावा 720 में से 718, 719 अंक आ ही नहीं सकते जो मार्किंग स्कीम है उस हिसाब से। परीक्षा में देरी होने पर ग्रेस मार्क्स का जो इशू था वो, तो यानी कि कई सारे मुद्दे उठे थे, लेकिन इसका मतलब बीच में ये भी कह दिया गया कि पेपर लीक हो गया, इसको अभी फिलहाल मना कर दिया। और एनटीए ने एनटीए ने साफ कहा है कि कोई पेपर लीक नहीं हुआ।
अभी अभी खारिज, अभी
तो ये तो अभी फौरी राहत सरकार को मिली है, लेकिन अभी इसको फौरी राहत कहा जा सकता है क्योंकि 8 जुलाई को सुनवाई है, उसके बाद जवाब दाखिल करेगा एनटीए।
सुनवाई है। हाँ
एनटीए तो सर अपना पक्ष ही रखेगा ना, वो तो कहेगा ऐसा कुछ नहीं हुआ, तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट किस तरह से देखेगा?
नहीं, सुप्रीम कोर्ट दो पहले तो अभी एनटीए की रिपोर्ट जो फाइनल आनी है और जो कमेटी की रिपोर्ट आनी है उसमें उसको रिव्यू करेगा। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट देखेगा कि वो रिव्यू और जो एलिगेशंस हैं वो कितने ज़्यादा उनमें कोई कोऑर्डिनेशन है या नहीं है।
नहीं, 1500 बच्चे अगर ऐसा है कि ग्रेस मार्क्स का इशू है तो सर 1500 का मतलब ये थोड़ी कि पूरी परीक्षा को आप क्वेश्चन रेस कर दें,
बिल्कुल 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 सही बात है। और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट अभी मुतमईन दिख रहा है एनटीए से, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने एनटीए को ये इस, मतलब स्पष्ट रूप से कह दिया है कि किसी भी तरीके से जो क्वेश्चंस रेज हो रहे हैं उनको तुरंत एड्रेस किया जाए, वो किसी भी तरह से इग्नोर, जो हम लोग बात कर रहे थे कल, तो उसको किसी भी तरह से इग्नोर ना किया जाए, क्योंकि बच्चों के इसमें भरोसे का सवाल है।
जो कि हम भी बात कर रहे थे।
बच्चों को अगर भरोसा अथॉरिटीज़ पे नहीं रहेगा तो फिर बच्चे कहाँ जाएंगे। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने ये बहुत मतलब स्ट्रांगली स्टैंड लेते हुए एनटीए से जवाब मांगा है और कहा है कि हमको इसका जवाब जो जुलाई में पहले हफ्ते में इसकी सुनवाई होनी है उसमें दाखिल करे, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट जब उसका रिव्यू करेगा तो अपना कोई बड़ा फैसला ले सकता है।
लेकिन सोशल मीडिया पर कई ऐसे हम पिक्चर्स देख रहे हैं कि कई बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं। हालांकि 24 लाख बच्चे अपीयर हुए थे, ये तो कुछ ही बच्चे दिख रहे हैं जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन कुछ ऐसे मुद्दे हैं जो एड्रेस होने बहुत ज़रूरी हैं।
नहीं तो अब देखिए, देखिए
लेकिन सर इसमें एक, एक दो चीज़ें और भी हैं, जिसमें एक ये था कि परीक्षा में देरी होने पर ग्रेस मार्क देने के पीछे कुछ छात्रों को बैकडोर एंट्री देने का प्रयास भर है, ये एक आरोप लगाया गया।
इसीलिए इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी गठित करवाई है।
ये भी कहा गया है कि 29 अप्रैल को एजेंसी द्वारा प्रकाशित उत्तर कुंजी में भी कमियां हैं।
हाँ, पुलिस ने इन्हीं ये जो तीन मुद्दे बड़े इंपॉर्टेंट हैं, ग्रेस मार्क वाला, एक जो टॉपर्स वाला है, और तीसरा ये जो बैकडोर से एंट्री वाली बात कही जा रही है, ये इन सारी बातों को तुरंत एड्रेस करने की की बात कही जा रही है।
सर जब इस लेवल पर पेपर होता है,
लेकिन इसमें ये कहीं नहीं, ये लेकिन इसमें कहीं नहीं सुप्रीम कोर्ट की वर्डिक्ट में या अभी तक के फैसले में ये दिखाई दे रहा है कि वो परीक्षा को रद्द करने या पेपर लीक वाली बात से कन्विंस होती दिख रही है। सुप्रीम कोर्ट बिल्कुल कन्विंस नहीं है इस बात से।
तो इसका मतलब क्या माना जाए?
इसका मतलब सीधा है कि अभी अथॉरिटीज़ अपने लेवल पे जो भी फंक्शन कर रही है वो एज इट इज़ करती रहे, मगर जो क्वेश्चंस हैं, जो प्रॉब्लम्स सामने आई हैं, जो बच्चों ने अपनी बात सामने रखी है, उसको एड्रेस किया जाए और पिक्चर साफ की जाए। ये बिल्कुल नहीं है कि आप उसको इग्नोर करके छोड़ दें। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने एनटीए को फटकार लगाई है।
आपको बता दें, सुप्रीम कोर्ट में शिवांगी मिश्रा और अन्य नौ लोगों ने याचिका दाखिल कर नीट यूजी परीक्षा को रद्द करने की मांग की थी। ये याचिका एक जून को दाखिल हुई थी। सभी दस याचिकाकर्ताओं ने दोबारा आयोजित करने की मांग की थी। शेड्यूल के मुताबिक रिजल्ट भी दस दिन पहले जारी किया गया था। ये भी सवाल उठ रहे हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट इस बात से कन्विंस नहीं है, अभी नहीं है।
कन्विंस नहीं है,
तो देखना होगा इस मामले में आगे क्या रुख होता है। कोर्ट का आठ जुलाई का आने दीजिए, एनटी का जवाब आने दीजिए। और कई सारे छात्र हैं जिन्होंने आ, मैं तो कहता हूँ अगर आप लोगों के पास प्रूफ हैं कि लीक हुआ है पेपर, आप लोगों के पास ये प्रूफ हैं कि आ, और क्या क्या धांधलियाँ हुई हैं। सिक्सटी, देखिए सिक्सटी सेवन सर, हम एक बात को मान भी सकते हैं कि जब चौबीस लाख बच्चे हैं तो हो सकता है कि टॉपर की संख्या बढ़ जाए, लेकिन एक सेंटर वाली बात हमें भी हजम नहीं हो रही है कि एक सेंटर से कैसे छह बच्चे, ये बड़ी विचित्र बात है।
मे बी बिल्कुल हो सकता है। ये अलग-अलग, क्योंकि ऑल इंडिया लेवल पे एग्जाम्स होते हैं, तो अगर एक बच्चा साउथ से टॉप करता, वेस्ट से टॉप करता, तो बात समझ में आती कि हाँ बच्चों का अपना उनने परसेंटाइल अच्छे ग्रे, ग्रेड हासिल किए।
तो समझ में आता, या दो तीन ऐसे होते
लेकिन एक ही सेंटर से अगर बच्चे इतने ज़्यादा हाई परसेंटाइल, परसेंटाइल ला रहे हैं तो फिर क्वेश्चन तो रेज होगा, और इस क्वेश्चन को इग्नोर नहीं करना है, इस क्वेश्चन को एनटीए को किसी भी सूरत में एड्रेस करना पड़ेगा।
सर, ये ये इत्तफाक भी तो हो सकता है।
हो सकता है, बिल्कुल सही बात है, इसलिए उनकी हो सकता है री कॉपी को री एग्जामिन किया जाए, एक बार फिर से चेक किया जाए कि कहाँ कहीं कोई गलती तो नहीं हो गई किसी से, इसलिए ये सारी चीज़ें पेपर लीक, ये सारी,
ये पेपर लीक की कहानी कहाँ से आ रही है, क्या सबूत हैं? मैं तो कह रहा हूं अगर आप लोगों के पास जो नीट का जिन्होंने एग्जाम दिया है पेपर लीक के सबूत हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में डालिए, आप इसको डालिए, हम उस मुद्दे को उठाएंगे।
हाँ।
लेकिन ये एक जेन्युइन सबूत होने चाहिए आपके पास, ताकि मैंने कई सारे सबूत देखे हैं सोशल मीडिया पर।
पेपर लीक की
देखिए वो सबूत ऑब्वियसली जब याचिका दाखिल की गई उसमें भी एड्रेस किए गए, लेकिन मुझे लग रहा है अगर ऐसी बात होती तो सुप्रीम कोर्ट
चिर-, चिराग, इसीलिए तो पे-, पेपर लीक वाली जो बात है सुप्रीम कोर्ट ने इसीलिए एक्सेप्ट नहीं की है, क्योंकि ये सारी बातें सोशल मीडिया के थ्रू सामने आई हैं, कोई एविडेंसेस लेकर सामने अभी तक नहीं खड़ा हो पाया।
हम्म, हम्म, ऐसा तो नहीं तिल का ताड़ बनाया जा रहा है।
एग्जैक्टली, हो सकता है, इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को नकार दिया या किनारे कर दिया कि वो बे-, बात बेमतलब में कोई बतंगड़ ना बन जाए। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने आराम से सारी चीज़ों को कन्विंसिंगली अपनी बात को अथॉरिटी तक पहुंचाई और अथॉरिटी को स्ट्रक्ट मतलब क-, कड़े आदेश दिए हैं कि ये सारी चीज़ों को एड्रेस करके ची-, चीज़ों को दूध का दूध और पानी पानी करके मामले को साफ करें।
चलिए देखते हैं क्या होगा। ये वीडियो आपको किस लिए जरूर बताएगा।